सिवनी में एक पंद्रा वर्षिय नाबालिक का अपरहन कर बंधग बनाकर उसके साथ बलातकार के जाने का मामला सामने आया है और ये बताय जा रहा है कि बंडोल थानक शेत्र के मुठार गाउं में रहने वाली इस नाबालिक का अपरहन बीती च्छे माई को सिवनी के बोरे गंज लाके में रहने वाली आरोपी सूरज और फराजा यादो नाम के शक्स ने किया था और आरोपी नाबालिक को सिवनी में बंधग बनाकर देड महीने तक उसके साथ बलातकार करता रहा मुग्बीर के सूचना पर बंडोल पुलिस ने आरोपी को गिरफतार कर लिया है पिडिता ने पुलिस को दिये बयान में बताय जा रहा है कि बीती 6 मई को जब आपने खर से बजार जाने के लिए निकली उसी दोरान आरोपी ने उसे जबर्दस्ती अपनी बाइक पर बिठा कर सीवनी ले आया जाम बंधग बनाकर आरोपी उसके साथ बलातकार करता रहा बाडोल पुलिस ने पीडिता के बयान के आधार पर आरोपी के खिलाफ अपरहन बलातकार और पॉक्सो एक्ट के तहत मामला दजकर उसे नियाले में पेश कर जेल भेज दिया है